दोस्तों हमारे पहले नंबर पे है अंतिम द फाइनल ट्रूथ, जिसके अंदर आपको सलमान खान सर और आयुष शर्मा काम करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों आपको बताते चलें कि अंतिम द फाइनल ट्रूथ से आयुष शर्मा ने बॉलीवुड में डेब्यू करा है और दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट करा है महेश मांजरेकर ने। दोस्तों खुशी की बात यह है कि इस फिल्म के अंदर महेश मांजरेकर का खुद का रोल है और दोस्तों फिल्म वाकई में काफ़ी शानदार बनाई गई है। पर दोस्तों कहना पड़ेगा कि बॉलीवुड में ना जाने किसकी नज़र लग गई है कि बड़े बड़े मेगा स्टार की फिल्म भी हम सबके बीच में धूल चाटती हुई नजर आ रही है और दोस्तों जिनके नाम से ही फिल्म सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर देती थी, आज दोस्तों 100 करोड़ रुपए क्या 80 करोड़ रुपए भी पार नहीं कर पाई है। पर दोस्तों बात करें अंतिम द फाइनल ट्रूथ के अभी तक के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बताते चले कि अंतिम द फाइनल ट्रूथ ने अपने पहले दिन 5 करोड़ 10 लाख रुपए की ओपनिंग ली थी, जबकि दोस्तों फिल्म ने अपने 3 दिनों में 19 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर लगे हुए को 4 हफ्तों से ज़्यादा हो चुके हैं और दोस्तों फिल्म ने अभी तक का लाइफ टाइम कलेक्शन करा है इंडियन नेट 32 करोड़ रुपए का। वहीं पर दोस्तों फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन रहा 42 करोड़ रुपए का और फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 60 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी है। इससे दोस्तों कहना पड़ेगा कि फिल्म हम सबके बीच में ज़्यादा कलेक्शन तो नहीं कर पाई, पर दोस्तों सुपर हिट तो हो ही चुकी है। वहीं पर दोस्तों अगर हम नजर डालें हमारी दूसरी फिल्म तड़प पे, तो दोस्तों ये फिल्म एक love story action thriller film है, जिसके अंदर आपको अहान शेट्टी बॉलीवुड में डेब्यू करते हुए नजर आएंगे और दोस्तों ये बेटे हैं सुनील शेट्टी सर के। इस फिल्म के अंदर आपको तारा सुतारिया की बेहतरीन एक्टिंग देखने के लिए मिलती है और दोस्तों ऑडियंस वाकई में काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रही है इस फिल्म को, क्योंकि दोस्तों ये फिल्म ली गई है हम सबके बीच में तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री 2018 में रिलीज करी गई आर एक्स हंड्रेड से। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म का बजट 20 से 25 करोड़ रुपए बताया जा रहा है, पर दोस्तों ऑडियंस का कहना है कि फिल्म के जो वीएफएक्स है, सीजीआई है, वो वाकई में काफ़ी ज़्यादा शानदार है, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से फिल्म की स्टोरी है सबको कहना पड़ेगा कि फिल्म वाकई में 40 से 50 करोड़ रुपए में बनाई गई है। चलिए दोस्तों नजर डालते हैं फिल्म के कलेक्शन पे। फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली 4 करोड़ 55 लाख रुपए की। वहीं पे दोस्तों फिल्म ने अपने 3 दिनों में 16 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन रहा था लगभग 25 करोड़ रुपए का। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते में 6 करोड़ रुपए कमा लिए थे और दोस्तों फिल्म का तीसरे हफ्ते का कलेक्शन रहा था 120 करोड़ रुपए का। दोस्तों आपको बता दें कि यह फिल्म अभी तक हम सबके बीच में इंडियन नेट कलेक्शन कर चुकी है 32 करोड़ 20 लाख रुपए का। वहीं पर दोस्तों फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन रहा लगभग 40 करोड़ रुपए का और दोस्तों फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 45 करोड़ रुपए से ज्यादा का कलेक्शन कर चुकी है। दोस्तों आपको बताते चलें कि फिल्म हम सबके इस बीच में सुपर डुपर हिट हो चुकी है और दोस्तों फिल्म का बजट है 20 करोड़ रुपए। इससे कहना पड़ेगा कि अहान शेट्टी ने अपने कदमों से बॉलीवुड में चांद चांद लगा दिए। अब दोस्तों हम नजर डालते हैं हमारी तीसरी फिल्म जिसका नाम है वीर सूर्यवंशी। दोस्तों आप सभी को पता है कि अक्षय कुमार सर जिनके फैंस उनके लिए काफ़ी ज़्यादा क्रेजी हैं। दोस्तों आपको बता दें कि हमारी बॉलीवुड के अक्षय कुमार सर एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिनकी फिल्म को आप किसी भी सिचुएशन में रिलीज कर दो उनकी फिल्म 100 करोड़ रुपए तो कमा ही लेती है। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि अक्षय कुमार सर ने हम सबके बीच में सूर्यवंशी को रिलीज करके 2021 में इतिहास रच दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म के अंदर आपको अक्षय कुमार सर, कटरीना कैफ, अजय देवगन और रणवीर सिंह काम करते हुए नजर आ रहे हैं। जबकि दोस्तों फिल्म को डायरेक्ट करा है रोहित शेट्टी ने। फिल्म का बजट बताया जा रहा है एक सौ पैंसठ से एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। और दोस्तों फिल्म का जो बज़ था वो वाकई में काफी ज़्यादा शानदार था। दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म में सूर्यवंशी जिसकी स्टोरी दमदार थी, फिल्म के गाने दमदार थे और दोस्तों सबसे बड़ी बात फिल्म का बैकग्राउंड सॉन्ग भी काफी ज़्यादा दमदार था। वहीं पर दोस्तों रणवीर सिंह की एक्टिंग ने इस फिल्म के अंदर चांद चांद लगा दिए। अब दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म के कलेक्शन की तो दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग सत्ताईस करोड़ रुपए से ज्यादा की लेकर के हम सबके बीच में नया इतिहास रच दिया दो हज़ार इक्कीस में। और दोस्तों आपको बताते चलें कि फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में ही एक सौ बीस करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया था। जबकि दोस्तों फिल्म को हम सबके बीच में लगे हुए को चार हफ्तों से भी ज़्यादा समय हो चुका है और दोस्तों फिल्म अभी तक का लाइफ टाइम कलेक्शन कर पाई है इंडियन नेट का एक सौ सत्तानवे करोड़ रुपए। और दोस्तों फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में तीन सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा का कलेक्शन कर चुकी है। वैसे दोस्तों अगर आप सूर्यवंशी मूवी को देख के आ चुके हैं तो आपको फिल्म कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हमारी अगली अपडेट की तरफ, यानी कि दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म पुष्पा द राइज की। दोस्तों action thriller film Pushpa the rise जिसके अंदर आपको अल्लू अर्जुन और रश्मिका मंदाना काम करते हुए नजर आते हैं। पर दोस्तों ऑडियंस का कहना था कि इस फिल्म के अंदर जो इनका लुक बताया गया है वो वाकई में काफी ज़्यादा शानदार है और दोस्तों ऑडियंस को लुक काफी ज़्यादा पसंद आया, जिसके चलते दोस्तों सुकुमार की ऑडियंस ने काफी ज़्यादा तारीफ करी है और इस फिल्म को फोर पॉइंट एट स्टार की रेटिंग दी है। जबकि दोस्तों ऑडियंस का कहना था कि फिल्म की स्टोरी वाकई में काफी ज़्यादा शानदार थी और दोस्तों फिल्म का जो हिंदी डब था उसको भी ऑडियंस ने काफी ज़्यादा पसंद करा। बस दोस्तों इस फिल्म का हिंदी में प्रमोशन नहीं करा गया, पर दोस्तों फिर भी इस फिल्म के जो हिंदी के थिएटर थे वो हम सबके बीच में संडे के दिन हाउसफुल गए। और दोस्तों मुंबई, इंदौर, पुणे और दोस्तों ऐसे कई सारी जगह थे जहां पर हिंदी वर्जन के सभी थिएटर्स हाउसफुल चले गए थे। पर दोस्तों बात करें कि हम सबके बीच में पुष्पा मूवी अभी तक कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है, तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी हमारे भारत से हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ लैंग्वेज में पैंतालीस करोड़ पैंतालीस लाख की। जबकि दोस्तों ये फिल्म ऑल ओवर वर्ल्ड से इकहत्तर करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने अपने दूसरे दिन की ओपनिंग ली इकतीस करोड़ रुपए की और फिल्म ने ऑल ओवर वर्ल्ड से कमाए एक सौ सोलह करोड़ रुपए। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म को हम सबके बीच में लगे हुए को चार दिन हो चुके हैं और फिल्म अपने चौथे दिन की ऑक्यूपेंसी बता रही है लगभग बीस करोड़ रुपए, जिसके चलते दोस्तों इस फिल्म का अभी तक का टोटल कलेक्शन हो चुका है एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए ऑल ओवर वर्ल्ड से। पर दोस्तों अगर बात करें तो ये फिल्म हम सबके बीच में बनाई गई थी एक सौ तीस करोड़ रुपए में और फिल्म ने दोस्तों हम सबके बीच में एक सौ तिरानवे करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया, यानी कि दोस्तों film all time super duper hit हो चुकी है। चलिए दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं spider-man no way home की। और दोस्तों आप सभी को पता है कि ये फिल्म एक ऐसी फिल्म है जिसने हम सबके बीच में सभी जगह पे तहलका मचा के रखा है, फिर चाहे से वो यूके हो, यूएस हो, लॉस एंजलिस हो या फिर हमारा भारत हो। क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि स्पाइडरमैन एक ऐसा कैरेक्टर है जिसको बच्चे बड़े से लेके बूढ़े तक देखते हैं। और दोस्तों इस फिल्म को तो मैं खुद ही छोटे से लेके बड़ा हो चुका हूं देखते देखते। और दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म वाकई में काफी ज़्यादा शानदार है। फिल्म के अंदर आपको जब तीनों स्पाइडरमैन की एंट्री बताई जाती है वो टाइम दोस्तों देखने वाला रहता है। और दोस्तों आपको बता दें कि जब तीनों स्पाइडरमैन विलन से लड़ने जाते हैं वाह यार क्या सीन था वो। पर दोस्तों बात करें कि यह फिल्म हम सबके बीच में कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है, तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी बत्तीस करोड़ सड़सठ लाख रुपए की। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म ने हमारे भारत से वर्ल्ड वाइड मार्केट में एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए कमा लिए थे। और दोस्तों ये फिल्म अपने पहले ही दिन नौ सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी दुनिया भर से। अगर दोस्तों बात करें अपने दूसरे दिन के कलेक्शन की, तो दोस्तों फिल्म ने दूसरे दिन का कलेक्शन बताया था बीस करोड़ सैंतीस लाख रुपए का। फिल्म का तीसरे दिन का कलेक्शन रहा था छब्बीस करोड़ दस लाख रुपए का। इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म हमारे भारत में अपने तीन दिनों में अस्सी करोड़ छिहत्तर लाख रुपए का कलेक्शन कर चुकी थी और दोस्तों बन चुकी थी सुपर डुपर हिट। पर दोस्तों बात करें कि फिल्म अपने पांच दिनों में कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है, तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म अपने पांचवें दिन लगभग तेरह करोड़ रुपए का कारोबार करते हुए नजर आ रही है, जिसके चलते दोस्तों इस फिल्म का अभी तक का इंडियन कलेक्शन हो चुका है एक सौ चौबीस करोड़ चौदह लाख रुपए का। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है एक सौ पचपन करोड़ रुपए और दोस्तों फिल्म का वर्ल्ड वाइड यानी कि दोस्तों पूरी दुनिया भर का कलेक्शन हो चुका है तीन हजार पाँच सौ करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, spider-man no way home हमारी दुनिया भर से कमा चुकी है तीन हजार पाँच सौ करोड़ रुपए, जो कि दोस्तों अपने आप में एक काबिल तारीफ है। दोस्तों दोस्तों अगर आपने फिल्म को देख ली तो फिल्म कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं फिल्म 83 की। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म एक स्पोर्ट ड्रामा फिल्म है जिसको आधारित करा गया है कपिल देव जी की बायोपिक के ऊपर। दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म आधारित है 1983 के क्रिकेट वर्ल्ड कप के ऊपर, जहां पर सभी की नजरें टिकी थी हमारे कपिल देव जी के ऊपर। और दोस्तों फिल्म के अंदर आपको मेन लीड में काम करते हुए नजर आएंगे रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण। और दोस्तों आप सभी को पता है कि बॉलीवुड में और दोस्तों हमारे भारत में जो क्रिकेट का बज़ है वाकई में वो किसी और खेल का नहीं हो सकता, क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा कि जब आईपीएल आते हैं, टू ट्वेंटी आते हैं, वर्ल्ड कप आते हैं, तो दोस्तों गली गली नुक्कड़ नुक्कड़ पे कई सारे लोग टीवी को देखने लग जाते हैं क्रिकेट देखने के लिए और दोस्तों भीड़ जमा हो जाती है रोड पे। ऐसे में दोस्तों जब वर्ल्ड कप के ऊपर फिल्म आ रही है तो कौन सा बंदा फिल्म को नहीं देखेगा। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों आप सभी को तो पता ही है कि जो इस फिल्म का प्रमोशन है वो कितना जोरदार और दोस्तों जानदार देखा जा रहा है। हर जगह पे आपको इस फिल्म का पोस्टर देखने के लिए मिलेंगे, हर जगह पे आपको टेलीविजन पर इस फिल्म का टाइटल देखने के लिए मिल रहा है। इससे कहना नहीं पड़े कि मुझको इस फिल्म को अपने पहले दिन काफ़ी बेहतरीन ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल सकती है। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म का बजट आपको पचपन से पचास करोड़ रुपए बताया जा रहा है और दोस्तों फिल्म को इस बार प्रोड्यूस करा है उनकी ही वाइफ यानी कि दीपिका पादुकोण ने। दोस्तों कबीर खान के डायरेक्शन में बनने वाली बेहतरीन फिल्म 83 क्या अपने पहले दिन बीस से पच्चीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ले पाएगी, ये तो दोस्तों वक्त बताएगा। पर आपको पब्लिक रिव्यू देखना है तो आप हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वहीं पर दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी दूसरी फिल्म की तरफ। दोस्तों हमारी सातवीं फिल्म और दोस्तों आखिरी फिल्म है जिसका बजट मेगा बजट है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म का बजट साढ़े चार सौ करोड़ रुपए है और दोस्तों आप सभी को पता है कि ये बजट बाहुबली वन और बाहुबली टू से भी कहीं ज्यादा है। जी हाँ दोस्तों, एक फिल्म में करना इतना ज्यादा पैसा लगाना क्या सही बात होगी? मेरे हिसाब से हो सकता है हाँ भी और दोस्तों ना भी, क्योंकि दोस्तों फिल्म का बजट वाकई में साढ़े चार सौ करोड़ रुपए है। दोस्तों आपको इस फिल्म के ना काम करते हुए नजर आएंगे मेगा स्टार चिरंजीवी के बेटे रामचरण और दोस्तों स्टाइलिश स्टार जूनियर एनटीआर। और दोस्तों आप सभी को पता है कि जो इन दोनों का स्टारडम है, जो बज़ है, वो वाकई में काबिल तारीफ है। पर दोस्तों आपको कहना पड़ेगा कि फिल्म आर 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 हम सबके बीच में काफ़ी बड़ी हिट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के पीछे जब एस एस राजामौली का नाम जुड़ चुका है तो दोस्तों एक भरोसा आ चुका है लोगों को कि हमको अब एक बार फिर से कुछ अच्छी फिल्में देखने के लिए मिलेगी। जबकि दोस्तों ये फिल्म को हम सबके बीच में पैन इंडिया फिल्म घोषित कर दिया गया है। ये फिल्म आपको तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ और हिंदी लैंग्वेज में देखने के लिए मिलेगी। फिल्म आप सभी के बीच में 7 जनवरी 2022 में रिलीज कर दी जाएगी और दोस्तों फिल्म को काफी बेहतरीन स्टारडम देखने के लिए मिल रहा है। जबकि दोस्तों बात करें कि फिल्म रिलीज के पहले कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने हम सबके बीच में रिलीज के पहले ही अपने digital right, music right, satellite right और दोस्तों ऑनलाइन स्ट्रीमिंग के राइट लगभग साढ़े छः सौ करोड़ रुपए में बेच दिए हैं और फिल्म का बजट है साढ़े चार सौ करोड़ रुपए। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि फिल्म ऑलरेडी 200 करोड़ रुपए के प्रॉफिट में चल रही है। अब हमको देखना यह है कि जिस तरीके से फिल्म को हम सबके बीच में 7000 स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा, क्या यह फिल्म अपने पहले दिन 50 से 60 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले पाएगी और दोस्तों वर्ल्ड वाइड मार्केट में क्या ये फिल्म 150 करोड़ रुपए की ओपनिंग ले पाएगी या फिर नहीं, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको इस फिल्म का इंतजार है या नहीं। जय हिंद, वंदे मातरम।